मैं कोई भी फाइनेंशियल एडवाइजर या फाइनेंशियल एक्सपर्ट नहीं हूं। इस वीडियो में दी गई सभी जानकारी या तो इंटरनेट से ली गई है या फिर स्वयं के एक्सपीरियंस और रिसर्च से बताई गई है। इस वीडियो में स्पॉन्सर कंटेंट भी हो सकता है, तो इस वीडियो को देखने से पहले मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप कोई भी इन्वेस्टमेंट हमारे कहने पे या वीडियो को देख के ना करें, हम गलत भी हो सकते हैं, इसलिए कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप सभी अपनी ओर से स्वयं की रिसर्च कर लें। इस वीडियो को देखने के बाद आपके द्वारा की गई किसी भी तरीके के इन्वेस्टमेंट की हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी और ना ही उससे होने वाले किसी भी प्रकार के profit and loss, trading, legal, mental और फिजिकल लॉस की भी। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन और इन्फॉर्मेशन पर्पस के लिए बनाया गया है। ट्रेडिंग एक हाईली रिस्की काम है, बिना पूरी जानकारी के मार्केट में ट्रेड ना करें, इसमें आपको नुकसान हो सकता है और जो भी ट्रेडिंग आप करते हैं वो अपनी रिस्क पे करें, इसके लिए कोई भी जिम्मेदार नहीं होगा। उस पैसे को मार्केट में ना लगाएं जिससे आप खोना अफोर्ड नहीं कर सकते और ना ही कोई भी लोन लेकर इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग करें। फाइनेंशियल मार्केट में फाइनेंशियल स्किल्स बहुत जरूरी है, बिना इन स्किल के इन्वेस्टमेंट और ट्रेड ना करें। Cryptocurrency is an unregulated digital currency, not a legal tender and subject to market risk. Hello दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं cryptovel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं Technical analysis को, साथ ही यहाँ पर कवर करेंगे थोड़ी सी न्यूज़ेस को। आज ज़्यादा नहीं है, एक दो न्यूज़ेस हैं एंड वो भी कहीं ना कहीं टोकन से रिलेटेड है, तो चलिए उनको कवर करते हैं। पर उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें सभी लोगों के साथ, ताकि सभी लोग क्रिप्टो मार्केट से अपडेटेड यहाँ पे रह सकें। एंड इसी के साथ अगर आप इन डिटेल सीखना चाहते हैं Technical analysis को, तो ट्रू SMC कोर्स की जो डिस्क्रिप्शन, वीडियो के डिस्क्रिप्शन है, वहाँ पे आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। आप उसके अंदर ज्वाइन कर सकते हैं और सीख सकते हैं कि मार्केट के अंदर ट्रू SMC को कैसे इंप्लीमेंट यहाँ पे किया जाता है। चलिए आते हैं हम लोग अपने चार्ट के ऊपर। बिटकॉइन के अंदर अभी बहुत ज़्यादा कुछ मेजर चेंजेस देखने को नहीं मिले। कल जो हमने बात करी थी बिटकॉइन के बारे में कि बिटकॉइन ने अपनी ब्लू लाइन को तोड़ा है, थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट हो सकता है और फिर हमें डंप देखने को मिलेगा। तो मार्केट अभी उसी चीज़ को फॉलो कर रहा है। हाँ, इसमें डेफिनेटली आप ये बोल सकते हो कि मार्केट माइट भी यहाँ पे एक सपोर्ट बना रहा है। तो अभी के लिए हमारे पास 23,450 के आसपास का लेवल थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। मार्केट अगर इसको स्लिप कर देता है, कुछ भी करता है, तो मार्केट कहीं ना कहीं रिजेक्शन लेके नीचे की तरफ भी ड्रॉप यहाँ पे कर सकता है। तो अभी फिलहाल में बिटकॉइन में ऐसा कुछ नहीं दिख रहा जिससे हम बहुत ज़्यादा बुलिश हो, अनटिल एंड अनटिल बिटकॉइन यहाँ पे 25,250 डॉलर को ब्रेक यहाँ पे कर ले। इसी के साथ बात करते हैं इसकी डोमिनेंस के बारे में। डोमिनेंस फाइनली नीचे की तरफ ब्रेक हुई है, जैसे हम लोग पहले भी एक्सपेक्ट यही कर रहे थे कि डोमिनेंस में एक गिरावट देखने को मिल सकती है और इस टारगेट के अकॉर्डिंग लगभग 43.12 तक डोमिनेंस आ सकती है, जिसमें बिटकॉइन के अंदर भी करेक्शन यहाँ पे हो सकता है। वहीं पे बात करें अदर डोमिनेंस के बारे में, तो अदर डोमिनेंस फाइनली ब्रेकआउट कर गई। कल जिस फॉलिंग वेज की हमने बात करी थी वो फाइनली इस पॉइंट पे यहाँ पे ब्रेक किया है और इसके टारगेट के अकॉर्डिंग अभी के लिए 12.17, लेकिन जो मेजर लेवल है वो है 12.47, जो कि हम इस पॉइंट पे देख के चल सकते हैं। नेक्स्ट अब बात करते हैं इथेरियम के बारे में। तो इथेरियम ने जो ट्रेंड लाइन है उसको बहुत अच्छे सपोर्ट दिया है। हालांकि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर ये सपोर्ट शायद ही काम करे, लेकिन अभी के लिए इसने जस्ट एक बाउंस देने के लिए मार्केट को इसी सपोर्ट से थोड़ा सा बाउंस बैक आया है और ये वाली जो ट्रेंड लाइन है ये इथेरियम को थोड़ा सा रेजिस्टेंस यहाँ पे दे रही है। तो अगर ये इसको इसी तरह रेजिस्टेंस देती है तो कहीं ना कहीं प्राइसेस के अंदर हमें डिप डाउन देखने को मिलेगा और मार्केट यहाँ से और ज़्यादा क्रैश कर सकता है। तो बिटकॉइन और इथेरियम जस्ट अभी रिट्रेसमेंट के ऊपर गए हैं, जहाँ से जैसे ही मार्केट नीचे की तरफ आता है हम लोगों को एक अच्छा ट्रेड मिल सकता है। वैसे यहाँ पे रिस्क बहुत ज़्यादा नहीं है, अगर यहाँ से भी हम शॉर्ट करें तो अराउंड फोर परसेंट से लेके एट परसेंट का रिस्क है, एंड रिवॉर्ड की अगर हम बात करें इथेरियम में तो कम से कम हमें यहाँ पे ट्वेल्व परसेंट से लेकर अप्रॉक्स ट्वेंटी नाइन परसेंट तक के रिवॉर्ड्स एक्सपेक्टेड रहेंगे। तो ट्वेल्व परसेंट एक नियरेस्ट रिवॉर्ड है जो हम थोड़ा सा एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं, बट ये तभी पॉसिबल है जब मार्केट यहाँ से रिजेक्शन ले। और ये वाली जो ट्रेंड लाइन है इसको थोड़ा सा हम लोग ब्रॉड कर लेते हैं, तो इसको भी रेड कलर में मैं मार्क कर देता हूँ। तो ये वाली रेड लाइन ब्रेक यहाँ पे होनी चाहिए नीचे की तरफ। नेक्स्ट पे बात करते हैं हम लोग लाइट कॉइन के बारे में। लाइट कॉइन अभी थोड़ा सा ट्रैप है, जैसे हमने कल भी बात की थी कि अभी हम यहाँ पे थोड़ा सा रिएक्शन का वेट करेंगे। प्राइस नीचे आके थोड़ा बहुत अब रेजिस्टेंस बना रहा है, इसके अलावा इसमें कोई और चेंजेस अभी नहीं हुए। नेक्स्ट बात करते हैं Binance कॉइन के बारे में। Binance कॉइन ने भी कल अपना जो ट्रेंड लाइन था वो ऑलरेडी ब्रेक किया, रिट्रेसमेंट हो चुका है जैसा हमने कल डिस्कस किया था। अब प्राइसेस को नीचे की तरफ यहाँ पे वापस मोमेंटम मिलना चाहिए। थोड़ा सा जो लोकल सपोर्ट है वो डेफिनेटली इसको 302 से 304 के आसपास मिल रहा है, पर प्राइसेस अगर नीचे की तरफ डिक्लाइन करना स्टार्ट करते हैं तो लगभग 280 के आसपास यहाँ पे प्राइसेस आ सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं एक्सआरपी के बारे में। एक्सआरपी में अभी तक कोई भी पंप नहीं आया, एक्सआरपी स्टिल साइडवेज है, तो हम थोड़ा सा वेट करेंगे इसके सपोर्ट या रेजिस्टेंस में से कुछ ब्रेक होने का। रेजिस्टेंस ब्रेक होगा तो पॉइंट फोर्टी के ऊपर एंड सपोर्ट ब्रेक होगा तो पॉइंट थर्टी एट के नीचे। तो अभी साइडवेज मार्केट है तो इसके अंदर एंट्री नहीं करेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं डॉट के बारे में। डॉट में एक अच्छा पंप आया है, कल जो हमने एक्सपेक्ट किया था कि मार्केट डॉट का थोड़ा सा पंप कर सकता है एंड then फिर करेक्शन हो सकता है, क्योंकि डॉट के अंदर यहाँ पे एक छोटा सा रेजिस्टेंस है। इस वाले रेजिस्टेंस को अगर मैं मार्क करूँ तो आप क्लियरली देख पाएंगे, ये वाला एक रेजिस्टेंस है जो हमें 7.3, 7.4 के आसपास देखने को मिल रहा है। तो प्राइसेस में टच करके नीचे की तरफ डिप ले सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं नियो के बारे में। नियो ने भी अभी करेक्शन लिया है, लेकिन अभी तक सपोर्ट ब्रेक नहीं किया है। 12.8 एक्सपेक्टेड है कि ये ब्रेक हो तो लगभग टेन डॉलर नाइन डॉलर के आसपास नियो जब आता है तब हम इसको कलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर कुछ चेंजेस होंगे तो वो हमें आने वाले थोड़े से फ्यूचर में ही पता पड़ पाएंगे। तो एक्सपेक्टेड ये है कि अगर यहाँ से कुछ बाउंस आता है तो लगभग यहाँ आके इस तरह थोड़ा ड्रॉप करें, जो कि एक फेक आउट की तरह हो सकता है। और अगर इसका सपोर्ट टूटता है तो फिर हम टेन डॉलर टू नाइन डॉलर एक सीधे यहाँ पे हम लोग लेवल पे आ सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं आडा के बारे में। तो आडा में भी जो ट्रायंगल है वो ऑलरेडी ब्रेक हुआ है, नीचे से इसमें रिट्रेसमेंट हो चुका है, जिसके बारे में हमने कल बात करी थी। अभी भी ये ट्रेंड लाइन यहाँ पे ब्रेक नहीं हुई है और इसी के तौर पे अगर प्राइस यहीं पे होवर करता है तो नीचे की तरफ जो सपोर्ट है 0.35 वहाँ तक हम लोग एक्सपेक्टेड करेंगे। तो अभी जितने भी अल्ट्स कॉइन है सब में हमें करेक्शन देखने को मिल रहा है, तो डेफिनेटली अभी हम लोग सपोर्ट की तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे as compare to any other thing. Next अब बात करते हैं हम लोग अपने अगले टोकन जो कि है लिंक। लिंक ने थोड़ी सी चोट डेफिनेटली करी है। हमारे पास जो एक्सपेक्टेड रेंज थी वो थी सेवन डॉलर सेवन पॉइंट वन, लेकिन लिंक ऑलरेडी सेवन पॉइंट थ्री से बाउंस कर गया है, दोबारा जाके सेवन पॉइंट एट के ऊपर अपना सपोर्ट यहाँ पे इसने बनाया है। हालांकि सपोर्ट अभी तक कंफर्म इतना अच्छे से हुआ नहीं है, अगर ये प्रॉपरली होता है तो हम इसको लॉन्ग के बारे में सोच सकते हैं। तो इसमें थोड़ा सा वेट करते हैं और उसके बाद देखते हैं कि यहाँ पर अगर एक प्रॉपर सपोर्ट बनेगा तो नाइन पॉइंट फोर, नाइन पॉइंट फाइव तक हम लोग टारगेट रख के चल पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं मैटिक के बारे में। तो मैटिक ने अपना ऑलमोस्ट करेक्शन कंप्लीट किया है। कल तो प्राइस यहाँ पे नीचे आ गया था, थोड़ा सा बाउंस बैक हुआ है, तो आई थिंक ये प्राइस कवर कर लेना चाहिए 1.2 के आसपास। बट अगर हम लोग लॉन्ग पोजीशन में जाना चाहते हैं तो हम इसी जोन के आसपास देखेंगे, थोड़ा सा ऊपर देख सकते हैं, पर यहाँ पर रिस्क क्या बना रहेगा कि अगर प्राइस यहाँ से बाउंस कर भी गया तो यहाँ से एक रिजेक्शन मिल सकता है। तो ये जो छोटा सा बाउंस होगा ये आई डोंट थिंक इतना हेल्दी बाउंस फिर हम लोगों को देखने को मिले। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं माना के बारे में। तो माना ने अपना जो फॉलिंग वेज ब्रेक किया था वो ऑलरेडी रिट्रेस हो गया है। अब जो प्राइसेस है वो नीचे की तरफ आते हैं तो 0.61 के आसपास सपोर्ट है, 0.61, 0.63, तो यहाँ तक हम लोग एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। एंड uh, इसी के साथ बात करते हैं लास्ट कॉइन जो कि है सेंट। सेंट में भी लगभग सेम सिनेरियो है जो सपोर्ट मैंने आपको कल बताया था जीरो पॉइंट सिक्स फाइव, वहाँ तक अभी हम देखेंगे। प्राइस ने थोड़ा सा बाउंस बैक दिया है और यहाँ से अगर कोई रिजेक्शन मिलता है तो वेरी गुड, हम लोग इसको शॉर्ट ईजिली यहाँ पे फिर कर सकते हैं। तो ये तो दोस्तों सारे कॉइन, इसमें बहुत ज़्यादा मेजर चेंजेस नहीं हुए हैं कल से, लेकिन जो छोटे मोटे चेंजेस हैं वो आप डेफिनेटली देख सकते हो। एंड प्राइसेस इसी तरह वर्क करते हैं, डिप थोड़ा पंप फिर डिप। तो यहाँ पे जब तक हमारा रेजिस्टेंस लेवल क्लियर नहीं होंगे तब तक हम शॉर्ट पोजीशन को ही ज़्यादा प्रेफरेंस यहाँ पे देने वाले हैं। चलिए बात करते हैं सबसे पहले आज की खबर के बारे में। तो यार ये है पॉलीगन स्कैन की तरफ से। अगर माइट भी आपने कल में पॉलीगन यहाँ पे यूज़ किया है तो पॉलीगन के अंदर एक डाउन टाइम हमें देखने को मिला है और इसका जो ब्लॉक या आप कह सकते हैं जो स्कैन है, जो पॉलीगन का स्कैन है, वो बेसिकली एक से डेढ़ घंटे के लिए यहाँ पे बंद था। और इसके अंदर जो रीज़न बताया जा रहा है वो बता रहे हैं कि जो कुछ नोट थी वो बेसिकली आउट ऑफ सिंक हो गई थी, जिसकी वजह से प्रॉब्लम हुआ। लेकिन जो ब्लॉक का प्रोडक्शन था मतलब पॉलीगन की चेन के ऊपर, वो बेसिकली इफेक्ट नहीं हुआ है, सिर्फ जो स्कैन का इशू था वो हमें देखने को मिला है। अभी तक आई थिंक कि ठीक हो गया होगा, तो अगर आप पॉलीगन यूज़ करें तो आप आराम से कर सकते हो। ये एक छोटा मोटा इशू था जो कि यहाँ पे दूर हो चुका है। एंड आज की आखिरी न्यूज़ की बात करें तो यार ये ऑप्टिमिज्म की तरफ से ऑप्टिमिज्म 6.5% बेसिकली यहाँ पे सर्ज हुआ है, क्योंकि कॉइनबेस ने बोला है कि वो लेयर टू सॉल्यूशन बिल्ड करने वाले हैं ऑप्टिमिज्म के ऊपर, यानी कि इसके प्रोटोकॉल के ऊपर। और कॉइनबेस इसके ऊपर आई थिंक कि अपने एक decentralise exchange, lending protocol, dApps और इन सभी चीज़ों को मेन नेट के अंदर लेकर आएगा, पर उससे पहले यहाँ पर ये लेके आने वाला है टेस्ट नेट के अंदर। एंड यहीं पे अगर हम लोग बात करते हैं ओपी टोकन के बारे में, क्योंकि इसको हमने बहुत टाइम से ऑब्वियसली देखा नहीं था, तो ओपी टोकन को अगर हम लोग इस पॉइंट पे देखने की कोशिश करें तो इसका बुल रन बहुत अच्छा फेज में चल रहा है। ऑलमोस्ट इसी ने यहाँ पे सबसे पहले स्टार्ट किया था। लास्ट टाइम हम लोगों ने यहाँ पर देखा था कि यहाँ से मार्केट गिरता है तो ये वाले दो सपोर्टिव लेवल्स हैं, जिसमें से पहला तो इतना होल्ड नहीं कर पाया, सेकंड से मार्केट को एक अच्छा होल्ड मिला है एंड पुश हमें देखने को मिला है। और अब की बार अगर देखें तो यहाँ पर हमें एक हेड एंड शोल्डर देखने को मिल रहा है, इन्वर्टेड, ये शोल्डर, ये हेड और ये शोल्डर, जिसके जिसके हिसाब से देखें तो ये ब्रेकआउट दे रहा है। अगर यहाँ पे एक प्रॉपर रिट्रेसमेंट आता है तो मार्केट इसको एक अच्छा खासा अप वे की तरफ खींचेगा। तो इस वाले बॉटम से इस वाले टॉप की अगर हम लोग बात करें तो लगभग लगभग हमें 4.4 डॉलर के आसपास तक का टारगेट यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो ऑप्टिमिज्म एक अच्छा दिख रहा है, आप चाहो तो इसके ऊपर डेफिनेटली फोकस करो।
जैसे आपको सही रहे। एंड ऑप्टिमिज्म के ऊपर, आर्बिट्रम के ऊपर ये प्रोजेक्ट्स अभी थोड़े हाइप में भी अच्छे चल रहे हैं। एंड कहीं ना कहीं लेयर टू सॉल्यूशंस का टाइम है इस बार, क्योंकि मेन चेन के ऊपर इतना लोड नहीं दे सकते, तो इनके टोकन की परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर है बाकी सभी चीज़ों से। तो डेफिनेटली इनको चेकआउट आप करते रहें। आई होप दोस्तों वीडियो सभी को पे पसंद होगी। दोस्तों अगर वीडियो के पसंद तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेगा। अगर अभी तक आपने चैनल अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं करा है तो तुरंत जाए शेयर करें, ताकि वो लोग भी क्रिप्टो मार्केट से अपडेटेड रह सकें। अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर, तुरंत जाइए चैनल को करिए सब्सक्राइब, साइड में देखिए नोटिफिकेशन बेल को दबा के क्लिक करें ऑल के ऊपर, ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पर पा सकें। तो मैं मिलता आपसे कुछ वीडियो के साथ, तब तक have a great day and bye bye.